तो जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आपका SSC CHSL का एग्जाम अब समाप्त हो गया है, तो आप लोग के मन में बहुत सारे डाउट होंगे कि इसका जो टायर 1 का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या रहने वाला है और जो आपका जो आंसर की है जो आने में जो लेट हो रहा है वो आखिर क्यों हो रहा है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम इन सभी बिंदुओं पर बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले बात दोस्तों कर लेते हैं आपका आंसर की के बारे में कि आंसर की आपका आने में लेट क्यों हो रहा है। तो देख लीजिए, आंसर की जो है आपका एसएससी के किसी भी एग्जाम का, जैसे हाल, हाल ही में आपका सीजीएल मेंस का जो एग्ज़ाम आपका हुआ था जो कि आपका 7 तारीख को समाप्त हुआ था, ठीक है, 7 तारीख को समाप्त हुआ था। इसके बाद आपका 14 तारीख को है जो कि आंसर की आपका जारी कर दिया गया था। तो इन दोनों के बीच में जो आपका आंसर की जारी करने का जो समय है और एग्जाम खत्म होने का मिनिमम आपका 7 दिन है, ठीक है। तो इसी प्रकार आपका CHSL का एग्जाम है जो कि आपका 21 तारीख को खत्म हुआ, 21 मार्च को, ठीक है। तो मान के चलते हैं 7 दिन बाद, लेकिन 7 दिन के बाद जैसे कि आज है आपका 28 मार्च, तो आज जो आपका आंसर की है जिस पूरा जारी होने का संभावना है, ठीक है। 2 बजे आपको लिंक है जो कि एक्टिवेट कर दिया जाएगा और 4 बजे तक आप आंसर की है जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आंसर की के बारे में ये आपका अपडेट था। जैसा कि आपको मालूम होगा S S C, C S, S S C जो आपका फेज़ 11 का जो फॉर्म है वो भी आपका भरा रहा था, तो उस कारण जो सर्वर है थोड़ा आपका क्रैश कर रहा था, तो इस कारण भी आंसर की जो कि जारी नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग बेफिक्र रहिए, आपको आज 28 तारीख आज है, तो आज आप 4 बजे से 4 बजे के बाद अपना अपना जो आंसर किए आप लोग देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं एक टायर 1 के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, जो कि आपके सभी के मन में आपका सवाल होगा, ठीक है। इससे पहले टेक्स्ट बुक में चल रहे हैं मार्च डबल धमाका ऑफर के बारे में आप लोग बता देते हैं। जैसा कि नाम में आपका डबल दिख रहा है, तो डबल से तात्पर्य यह है कि आपका जो एक साल के जो रुपए में आपका जो एक साल का पास मिलता था, अगर इस सेल में आप लेते हैं तो आपको एक साल एक्स्ट्रा यानी कि 2 साल का टेक्स्ट बुक जो पास है आपको उपलब्ध हो जाएगा, वो भी मात्र दो सौ इक्यावन रुपये में, जो कि पहले आपको 399, 359 में मिलता था, अब मात्र 251 में 2 साल के लिए टेक्स्ट बुक का जो आपका मॉक टेस्ट और प्रीवियस क्वेश्चन जो है आपका पासेज है जो कि अनलॉक हो जाएगा। ये ऑफर मात्र 2 दिन रहने वाला है, 28 से और 29 मार्च, ठीक है। अगर हमारा कूपन कोड आप यूज करते हैं APJ तो आपको 10% का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। तो आप लोग अगर इस ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप लोग जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। हमारा कूपन कोड APJ जरूर यूज कीजिएगा। इसके साथ ही साथ अगर आप लकी होते हैं, लकी विजेता होते हैं, लकी स्टूडेंट में आप आते हैं, तो आप सौरव गांगुली जो कि भारत के पूर्व कप्तान रह चुके हैं उनसे मिलने का भी मौका है जो कि आप पा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा टेक्स्ट बुक के ऊपर 2 साल के अंदर जितने भी आपके एग्जाम होंगे, चाहे एसएससी के हो, बैंक के हो, रेलवे के हो या अदर पीसीएस एग्जाम में, सभी एग्जामों का मॉक टेस्ट और प्रीवियस क्वेश्चन आप एक ही प्लेटफॉर्म पर आप दे सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। तो जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, हमारा कूपन कोड APJ जो जरूर से जरूर यूज कीजिएगा, ठीक है। मात्र 251 में आपको 2 साल का जो पास है आपको उपलब्ध है जो कि कराया जाएगा।
फ्रेंड्स, SSC CHSL के जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ के जानने से पहले हम लोग इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, जो इस आ, इस बार का जो आपका एग्जाम पैटर्न था, जिसमें आपका मैथ्स से आपका 25 क्वेश्चन पूछा गया था, रीजनिंग से रीजनिंग से 25 क्वेश्चन पूछा गया था, जीके जीएस प्लस कंप्यूटर, कंप्यूटर के सेक्शन को भी इस बार शामिल किया गया था, उससे भी आपका 25 क्वेश्चन पूछा गया था, और इंग्लिश, इंग्लिश का भी पोर्शन से आपको 25 क्वेश्चन पूछा गया था, यानी कि 100 क्वेश्चन आपका पूछा गया था और एक घंटा का समय आपको मिला था 60 मिनट का, ठीक है। 60 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन जो कि करना था। इसके अलावा सेल्फ अटेम्प्ट की बात कर लेते हैं हम लोग, सेल्फ सेल्फ अटेम्प्ट का कि आपका सेल्फ अटेम्प्ट आपका जो पोर्शन वाई है वो क्या क्या रहा था। तो इस बार के बच्चों से बात करने के पश्चात मैथ में जो आपका सेल्फ अटेम्प्ट दिखा है वो आपका 18, 25 में से 18 क्वेश्चन आप अगर करके आए होंगे तो ये एक आपका बेहतर सेल्फ अटेम्प्ट था। इसके बाद रीजनिंग में आपका 25, रीजनिंग में 25 में आप अगर 20 क्वेश्चन भी कर लेते थे तो आपका ये एक सेफ था। इसका जीके जीएस का जो पोर्शन है थोड़ा सा हार्ड पूछा गया था, मॉडरेट लेवल का पूछा गया था, तो इसमें 14 से 15 क्वेश्चन भी आप कर लेते हैं तो आपका ये एक आपका सेफ अटेम्प्ट था, ठीक है। इसके अलावा इंग्लिश की बात करेंगे तो इंग्लिश में आपका 25 में से 18 क्वेश्चन इस बार का आपका सेफ अटेम्प्ट था, ठीक है। तो ये तो दोस्तों आपका रहा एग्जाम पैटर्न और सेफ अटेम्प्ट के बारे में, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, जिसमें आपका जो टोटल मार्क्स था 200 मार्क का था, मतलब कि एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का था, ठीक है। 25 क्वेश्चन आपका इस सेक्शन था जो कि हमने अभी डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आप अगर सही करते हैं तो 2 मार्क्स आप प्राप्त करते हैं। इसके अलावा एक आप गलत करते हैं तो 0.5 मार्क्स, यानी कि आपका नेगेटिव मार्किंग भी आपका इस CHSL exam में आपको देखा गया था, ठीक है। तो ये तो दोस्तों आपका रहा एग्जाम पैटर्न और आपका ये एग्जाम के बारे में कुछ डिटेल्स, ठीक है। इसके अलावा इस बार के एक्सपेक्टेड कटऑफ को जानने से पहले फ्रेंड्स हम लोग प्रीवियस ईयर के कटऑफ को देख लेते हैं, जो कि आपका एसएससी tier 1 एक, एक कटऑफ 2022 जो कि आपका ऑफिशियल है, ठीक है। तो यूआर का जो कटऑफ था आपका 2022 में जो आपका एग्जाम हुआ था उसका टायर 1 का आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, वो आपका 140.18 था, ठीक है। 140.18 कट ऑफ मार्क्स था यूआर का। इसके अलावा एससी का कट ऑफ मार्क्स आप यहाँ पर देख सकते हैं 112 था, ठीक है। इसके अलावा एसटी का जो कट ऑफ मार्क्स था वो आपका 104 था, ठीक है। ये कट ऑफ मार्क्स आपका 200 मार्क्स का है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा ओबीसी का कट ऑफ मार्क्स देखें तो आपका 140 था, ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ मार्क्स आपका 131 था, ईएसएम का आपका 55 था, ओएच का आपका 107 था, एचएच का 65 था, वीएच का 89 था और पीडब्ल्यू अदर का 56.41 था, ठीक है। तो ये तो आपका 2022 का कट ऑफ था जो कि ऑफिशियल साइट से ही लिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आपका 20-21 वाला जो कट ऑफ है उसको हम भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि एक्सपेक्टेड कट ऑफ को जानने से पहले पिछले 2 से 3 सालों का कट ऑफ का एनालिसिस जो कि करना जरूरी होता है, ठीक है। तो देखिए 20-21 का जो कट ऑफ था आपका यूआर का वो आपका 141 था। एससी का कट ऑफ देख लीजिए आप लोग कितना था तो 114 था, ठीक है। इसके अलावा एसटी का जो कट ऑफ है वो आपका कितना था तो 108 नंबर था, ठीक है। इसके अलावा ओबीसी का कट ऑफ की बात करेंगे तो आपका एक सौ उनचालीस फोर सिक्स था। ई डब्ल्यू एस का आपका एक सौ सत्रह पॉइंट फाइव नाइन था। ई एस एम का कट ऑफ की बात करेंगे फ्रेंड्स वो आपका बहत्तर था। ओ एच की बात करेंगे तो आपका एक सौ छः पॉइंट थ्री सेवन था। इसके अलावा एच एच का आपका सिक्सटी थ्री था, बी एच का नाइन्टी थ्री था, पी डब्ल्यू का आपका इक्यावन था, ठीक है। तो ये तो आपका बीस इक्कीस का और बाईस का ये आपका कट ऑफ था। लेकिन अभी जो आपका तेईस में एग्जाम हुआ है उसकी कट ऑफ के बारे में अब हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, ये आपका 2023 का आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ठीक है। तो इसमें आपका प्लस पाँच छः नंबर आगे पीछे हो सकता है, तो वो लोग आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। तो देखिए एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है आपका 2023 में जो आपका एग्जाम हुआ है, हालांकि दो बाईस का एग्जाम है लेकिन तेईस में आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ है, तो उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ tier 1 का, इस बात को याद रखिएगा, ये आपका टायर 1 का है। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे मन में सवाल आते हैं स्टूडेंट का कि सर ये टायर 1 का या ओवरऑल का है, तो आपको हम पहले बता दिए आपका टायर 1 का है, क्योंकि टायर 1 का एग्जाम भी हाल ही में समाप्त हुआ है, ठीक है। तो देखिए टायर 1 का जो कट ऑफ है आपका ई आर का 135 से 140 रहने वाला है, ठीक है। 135 से 140 रहने वाला है, इससे ज़्यादा आपका कट ऑफ है जो कि नहीं जाएगा। अगर आपका सत्तर भी क्वेश्चन आपका सही है 100 में आपका काट छाट के, तो आप एक बेहतर एच में है, ठीक है। इसके अलावा ओबीसी की बात करेंगे फ्रेंड्स तो आपका 130 से 135 आपका ओबीसी का जो कट ऑफ है आपका जाने का चांस है। ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे दोस्तों तो आपका 120 से 125, ठीक है, 120 से 125 जो कट ऑफ है आपका जाने का चांस है। कितना क्वेश्चन हो गया तो 60 से लेकर आपका तिरसठ क्वेश्चन तक आपका सही अगर है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो आप एक बेहतर स्थिति में है। इसके अलावा एससी की बात करेंगे तो दोस्तों आपका 105 से 110 क्वेश्चन, ठीक है, 105 से 110 क्वेश्चन नहीं, 105 से 110 मार्क्स, ठीक है। यानी कि क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका 50 से 55 क्वेश्चन अगर आपका सही है तो आप एक बेहतर स्थिति में हैं। उसके साथ ही साथ हम लोग एसटी की कट ऑफ की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो एसटी का जो कट ऑफ है आपका पंचानवे से 100 अगर आपका एसटी का नंबर आपका आ रहा है तो आप एक बेहतर स्थिति में हैं और आप लोग टायर 1 का जो तैयारी है आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। जिस प्रकार हमने वीडियो को शुरू में बताया था कि आपका जो आंसर की है वो कब आएगा, तो आज 4 बजे के बाद आया, जो कि आपका आंसर की है जो कि आने का पूरा संभावना है, ठीक है। तो आप लोग तैयार रहिएगा, आंसर की आएगा तो आपको अपडेट है जो कि इसी चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। साथ ही टेलीग्राम पर सबसे पहले दिया जाता है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाकर वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। और टेक्स्ट बुक का ऑफर लाभ उठाना चाहते हैं मात्र दो सौ संतावन रुपये में 2 साल का पास का, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाकर वहाँ से लाभ उठा सकते हैं। हमारा कूपन कोड APG जरूर से जरूर यूज कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पे अगर नए हैं चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट के वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।